आज हम बनाएंगे आधा कप धुली मूंग दाल से क्रिस्पी करारी कुरकुरी चकली। और ये चकली बनाने के लिए आपको मूंग दाल को ना ही ग्राइंड करके पाउडर बनानी है, ना ही मूंग दाल को भिगोना है। बहुत आसान तरीके से ये चकली बनाएंगे और चकली बहुत ज़्यादा कुरकुरी बनेगी। चकली बनाते हुए तेल में जाकर चकली अगर खुल जाते हैं तो ये सभी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ मैंने वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें और अगर ये रेसिपी पसंद आती है इस रेसिपी को ट्राई करें और लाइक और शेयर करके इस वीडियो को आगे बढ़ाएं। ऐसे ही रेसिपीज़ और देखते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूं सुनीता, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Sony's Kitchen.
सबसे पहले लीजिए एक बोल और इसमें आधा कप धुली मूंग दाल डाल दीजिए। इस मूंग दाल को अच्छी तरीके से पानी डालकर हम धो लेंगे। धुली मूंग दाल यानी कि पीली मूंग दाल के नाम से भी इसे जाना जाता है। मूंग दाल को अच्छे से धो ले क्योंकि इसके ऊपर कुछ पाउडर टाइप की चीज़ होती है जिससे वाइट वाइट पानी निकल आती है। आप देख सकते हैं पानी कितनी सफ़ेद सी हो गई है। ये पानी को फेंक देंगे। चाहे तो आप मूंग दाल को दो बार धो लें। मूंग दाल को अच्छी तरीके से धोने के बाद इसे हम एक कुकर में ट्रांसफ़र करेंगे। अब क्योंकि आधा कप हमने मूंग दाल लिया है, दो से ढाई कप आप इसमें पानी डाल सकते हैं। अब थोड़ी सी नमक डालेंगे, स्वादानुसार नमक डाल दे, अच्छी तरीके से मिक्स कर ले और कुकर का ढक्कन बंद करके कुकर को गैस पर रख दे। फ्लेम को ऑन करें, चार से पाँच विजिल आने दे। दाल जब तक अच्छे से पक जाएगी, फिर कुकर जब ठंडा हो जाएगा इसका ढक्कन खोल के चेक करें। यहाँ आप देख सकते हैं अच्छे से कुकर ठंडा हो चुका है, ढक्कन खोल लेते हैं। दाल बहुत अच्छे से पक चुकी है। अभी एक कलछी लीजिए, इस तरीके से चलाते हुए दाल को स्मूथ कर लीजिए। ये देखिए इस तरीके से। अब इस दाल को रखते हैं साइड में। अब हम एक सफ़ेद सी कपड़ा ले लेंगे। कपड़ा अगर बहुत ज़्यादा पतला है तो दो परत में कर लीजिए, अगर मोटा कपड़ा है तो एक ही परत में। दो कप इसमें हम भर के गेहूं का आटा ले रहे हैं। अब इस कपड़े को बांधकर एक पोटली जैसा बना लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से अच्छे से गांठ बांध लीजिए, एक बढ़िया सी पोटली रेडी कर लीजिए। दोस्तों ये जो चकली है ना, एक तो दो हेल्दी इंग्रेडिएंट से बनती है, गेहूं का आटा और मूंग दाल, और ये दोनों ही इंग्रेडिएंट सबके घर में आसानी से मिल जाती है। अलग से मार्केट जाकर आपको कुछ नहीं लेना है। तो है ना इंटरेस्टिंग रेसिपी। अब देखिए मैंने पोटली बांध लिया है, इसे मैं एक बर्तन के अंदर रख रही हूँ। नॉर्मली वो डब्बा लीजिए जो आप दाल उबालने के लिए यूज़ करते हैं, आपके कुकर में वो बर्तन आनी चाहिए। और कुकर थोड़ी हाइट वाली ले जिससे कि आप कोई भी एक बर्तन को अंदर रख सको, ठीक है। अब मैंने एक गिलास इसमें पानी डाला है, एक छोटी सी मैंने कटोरी रखी है उल्टा। अब देखिए मैं जो डब्बा ले रही थी ना, वो डब्बा इसके अंदर नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने बर्तन को चेंज कर दिया है। पोटली वही है।
अब ढक्कन को बंद करेंगे, कुकर को गैस के ऊपर रखेंगे मीडियम फ्लेम पे। इसमें पाँच विजिल आने दें। पाँच विजिल के बाद फ्लेम को ऑफ करें, कुकर को अपने आप ठंडा होने दें। जब इसकी प्रेशर पूरी निकल जाए तब ढक्कन खोलें। अब इसे निकाल लेते हैं। हल्की सी ठंडी भी हो चुकी है तब तक। चलिए बर्तन को बाहर निकालते हैं और इस पोटली को बाहर निकाल लेते हैं। ये कपड़ा इतना गर्म नहीं होता है, आटा जो है हल्का गर्म होता है। अब इसे देखिए इस तरीके से हम खोलेंगे और जो आटा था वो एकदम वो पोटली के शेप में आ गई है। देखिए इस तरीके से। देखिए एक ड्रॉप वहाँ पे पानी लगा तो कलर देख सकते हैं थोड़ा सा। इसमें पानी नहीं लगनी चाहिए। अब इसे हम तोड़ लेंगे इस तरीके से। ऐसा लग रहा है ये मुल्तानी मिट्टी हो, है ना, या फिर बचपन में हम जो खड़ू बोलते हैं उसको, जो रंगोली निकालने में काम आती है, वो जो खाते थे ना, वो वाली चौक वैसी लग रही है। एनीवेज इसे हम ऐसे तोड़ लेंगे और हाथ से मसल करके इसका आप चूरा बना लीजिए। बहुत आसानी से इसकी चूरा बन जाती है, या फिर जो पोटैटो स्मैशर होती है उससे भी हम कर सकते हैं, बहुत आसानी से हो जाती है। अगर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो आप मिक्सर जार में डालकर ग्राइंड भी कर सकते हैं। देखिए ये बहुत आसानी से इस तरीके से जो गांठे हैं वो टूट जाते हैं। और इसे हम ऐसे ही नहीं यूज़ करेंगे, इस तरीके से अच्छे से चूरा बनाने के बाद इसे एक छलनी में डालकर छान लेंगे। जो छलनी आप आटा छानने में यूज़ करते हो वही ले लीजिए। अब क्योंकि प्लेट थोड़ी छोटी है, मैं पहले थोड़ा सा छान लेती हूँ, फिर जो बचेगा उसका मैं चूरा बना लूँगी। इसी तरीके से ये जो आटे हैं इसको तोड़ करके हमें छानना है। ये देखिए हाथ से तोड़ रही हूँ, बहुत आसानी से हो जा रहा है। अब इस तरीके से छान लिया। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे जो कि बेसिक मसाले हैं जो हमारे घर में होती ही है। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। अगर अच्छी कलर चाहिए तो कश्मीरी रेड चिली डालें, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, एक चौथाई छोटी चम्मच हींग और एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल डालने से ये दिखने में भी अच्छी लगती है, खाने में भी स्वादिष्ट होता है। एक छोटी चम्मच तेल डालकर अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अच्छे से मसलते हुए तेल को मिक्स कर दे, जिससे कि इसमें एक मोन का काम करेंगे, जिससे हमारा जो चकली है वो क्रिस्पी बनेंगे। अब इसमें पानी नहीं डालेंगे हम, जो हमने दाल को ऑलरेडी पका कर रखा था उसमें से थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ में आप ना डालें। वैसे इतना दाल इतने आटे के लिए Perfect है, लेकिन फिर भी आप थोड़ा-थोड़ा करके डालें।
देखिए मैंने आधा डाला भी डाला है और ये हल्की सी मतलब गूंदने लगी है। अब जो बची हुई दाल है मैं पूरा डाल रही हूँ और मैं मिक्स कर रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर दाल डालने के बाद आपको लग रहा है कि ये आ, नहीं बना है, अभी तक आटा रेडी नहीं हुआ है, पानी की ज़रूरत है तो थोड़ी सी पानी डाल सकते हैं, लेकिन मेरा जो आटा है इसी दाल से रेडी हो गया है। ये देखिए। अब हम लेंगे चकली मेकर। ये कुछ इस तरह की एक मशीन आती है, इसे चकली मेकर कहते हैं। आपको अगर चकली बनाते होंगे तो ऑब्वियसली आपको पता होगा। अब देखिए इसे मैं तेल लगाकर ग्रीस कर रही हूँ। इससे क्या होगा, जो आटा है वो चारों तरफ नहीं चिपकेगा बहुत ज़्यादा। अब इसकी जो प्लेट है मैंने स्टार नोज़ल वाली ली है और नीचे की एक ढक्कन आती है। अब इस ढक्कन के अंदर हमें प्लेट को रखना है और फिर इसका लिड को बंद कर देना है। ये देखिए ऐसा। अब जो आटा हमने प्रिपेयर किया है उसमें से थोड़ा सा आटा लेंगे और फिर इसके अंदर भरेंगे और फिर चकली बनाना स्टार्ट कर लेंगे ढक्कन को बंद करके। ये देखिए पूरा प्रोसेस इसीलिए बता रही हूँ, अगर कोई बिगनर है तो उनको अच्छे से समझ में आए। बाकी अगर आप बनाते हो चकली तो आपको ये प्रोसेस तो पता ही होगा। देखिए इसका ढक्कन इस तरीके से बंद होता है। अच्छे से ढक्कन को बंद करने के बाद जो ऊपर डंडी है ना उसे हमें घुमानी है। इसे घुमाने से नीचे से बैटर निकलने लगेगी और फिर बस आपको चकली मेकर को घुमानी है। ये राउंड राउंड घूमती जाएगी और फिर आपकी चकली की शेप रेडी हो जाएगी। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं ऊपर डंडी को घुमा रही हूँ तभी बैटर निकल रहे हैं और चकली मेकर को भी मैं ऐसे घुमा रही हूँ ताकि राउंड राउंड चकली रेडी हो। तीन से चार राउंड आप घुमाएं और लास्ट एज को आप अच्छे से चिपका दें ताकि तेल में जा कर के खुले ना। अगर आप एज को अच्छे से नहीं चिपकाएंगे, इसमें ऐसे ही छोड़ देंगे तो तेल में जाकर खुलने का बहुत चांस होता है। इसी तरीके से सभी चकली बना लेंगे। सभी नहीं, कुछ आप पाँच छः बना लें, फिर उसे फ्राई करें, फिर पाँच छः बनाएं, फिर फ्राई करें, ऐसे करें। एक साथ में बनाकर रख देंगे तो फिर ये फट जाएंगे तेल में जा कर के। कोई भी चकली हो आप बनाकर रखेंगे तो सूख जाएंगे, फिर तेल के तेल में डालने के बाद उसमें क्रैक्स आएगी। इसलिए पाँच सात बना ले, तेल में डालें, जब तक वो फ्राई हो रहे तब तक आप बाकी चकली बना सकते हैं। अब मैं आपको जो बता रही हूँ आपको ध्यान से सुनना है। ये चकली फ्राई करने के लिए तरीका थोड़ा सा अलग है। आपको सबसे पहले चकली तभी डालना चाहिए जब तेल अच्छा गर्म हो, मीडियम गर्म से भी थोड़ा सा ज़्यादा। फ्लेम हाई पर रहेगी उस वक्त जब आप चकली डालेंगे तेल में। और अगर आप कम गर्म तेल में लो फ्लेम पे चकली को डाल देते हैं, ये वाली चकली तेल में जाकर खुल जाएगी। इस बात का खास ध्यान रखें कि तेल अच्छा गर्म हो। और पहली चकली को मैंने स्पैचुला से डाला, क्यों बाकी का तो मैंने हाथ से डाला, ऐसा क्यों किया? क्योंकि पहली बारी जो मैं स्पैचुला से डालकर आपको दिखाई वो बिगनर्स के लिए है, जिनको आदत नहीं है, जो पहली बार बना रहे हैं, वो स्पैचुला से ही निकाल कर डाले ताकि चकली आप आपसे टूटे ना। नहीं तो पहले ही आप चकली को तोड़ देंगे, आप चकली फ्राई करेंगे क्या, बनाएंगे क्या, इसीलिए। नहीं तो अगर आपको आदत है तो आप हाथ से उठाकर डालेंगे तो भी नहीं टूटती है। अब चकली पहले आप जब डालेंगे तेल में, थोड़ी देर इसे फ्राई होने दे, तुरंत टच ना करें। थोड़ी देर ये फ्राई होगा तो इसकी बुरबुरे थोड़ी सी कम होंगे, तब इसे पलटे। पलटने के बाद मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर और फ्राई करें। जब इसके बुरबुरे ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाए, तेल में ये नीचे जाने लगे, तब चकली को निकाल दीजिए। अभी हमारा तेल जो है ठंडा हो चुका है। जब हम ये चकली को निकाल देंगे, फ्लेम को फिर से हाई पे करेंगे और तेल थोड़ी सी और गर्म होगी, तब हम नेक्स्ट बैच की चकली डालेंगे और फिर इसी तरीके से फ्राई करेंगे। बस चकली रेडी है। चकली को अच्छे से ठंडा कर लीजिए और फिर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भरकर आप स्टोर करके रख सकते हैं। बस इसी तरीके से सभी चकली को मैंने फ्राई कर लिया है। चकली रेडी हो चुके हैं और मैंने खा करके भी देख लिया है, बहुत ही टेस्टी है। आप भी बनाइए और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। चलिए आज के लिए इतना ही। Bye bye and.